अगर आपको कोई आपके नाम से विनोध नाम से अगर आपको कोई बुला रहा है तो वो एक आइडेंटिफायर हुआ तो वो आइडेंटिफायर आइडेंटिफायर किसको करता है आपको करता है इस तरह से c प्रोग्राम्स में जो भी एंटिटीज यैसे कि कुछ विरियेबल है फंक्शन हैं स्ट्रक्चर है तो इनको कुछ स्पेसिफिक nाम दिया जाता है उस नाम को ही कहा जाता है Names given to C entities such as variables, functions, structures, etc. is called as identifier तो इस तरह से identifiers आपको हर program में बहुत important है आप अच्छी तरह से अगर identifiers के नाम देते हो तो आपको C program debug करने में, future में maintain करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी इसलिए आप अच्छी तरह से हर एक entity को proper नाम दोगे तो आपका C program बहुत readable होगा और आपको समझाने में, खुद समझ के लेने में आसानी हो जाएगी धन्यवाद